है गाईज अनुदिस साइड कैसे आप लोग चलिए आज का व्लोग स्टार्ट करते हैं एक्चुली बैठी थी बहुत ताइम से वेली बैठी थी कुछ करने ही रही थी सुभा से बहुत सारा काम था दिवाली का सफाई सफाई चल रहा है दो दिन से तो कल भी वह थोड़ा हेल दो दिन चल गया अब थोड़ा ही देरी पहले फ्री हो के बैठी थी तो सोच रही थी कि यह बहुत टाइम से बोलते हैं कि तुम व्लोगिंग नहीं करती है इतना गयाब दे देती है तो मैं सोच्छी में मैं नहीं रखती हूं व्लोगिंग एक दिन करती हूं तो तीन-चार करने के वज़े से मेरा चैनल भी मेरा चला नहीं वैसे वैसे मैं सुरू करूंगी उसे पहले मैं बता दू यह दीपको सर्प्राइज लगने वाला है क्योंकि वह मार्केट गया और उनको पता नहीं कि मैं व्लोगिंग करूंगी कि मैं स्टार्ट करूंगी या मैं कुछ बो साइम करना का मिलां πियांक लौ हमाइकन बनाइस को taiम थोर arada कोछ पुछा कि अखेंगा ईनको सर्प्राइस कर देती एक पूछेंगे तो बता दूगी है मैं अवलिए वीडियो बनाई हूं तुम्हें एडिट करके डाल दो तो चलिए आज का मैं एक ही चीज पर मैं जादा बात करूंगी कि मैं वीडियो इसलिए आज बना रही हूं कि यूट्यूब पे फोकस करना मिंस फुली फोकस करना पड़ता है एक्शुली दीपक एक बहुत बड़ा एक्जामपल है मेरे लिए वह और मै एक साथी वीड़ियो बनाना स्टार्ट की थी वो भी मेरे को बोले थे कि तू भी एकटानल स्टार्ट कर मैं देक्सन शाओ करता हूं लेकिन उतना उस हिसाब से मतलब एक महीना गया एक मेने के बाद से मेरा वीडियो बहुत ज्यादा चुछा मतलब कर दो धीन गर segundo होने लग गया उसके बाद हफ़ता हफथा दस तीन पट्रा दिन ऐसा गरी लग घ्याता जबकि दीपक पूरा रेगुलर वीडियो डालते थे रेगुलर वीडियो डालते थे और वह बहुत जादा महनती है बहुत जादा महनती वह अभी भी बहुत महनत करते है और आगे भी बहुत महनत किये है अभी अभी भी करते है लेकिन पिछले दिनों के सोचूंगी तो उपर से मैं मतलब कैमरा फेस करने के लिए बहुत जादा घबरा जाती थी, मेरा चैनल जो रिलेटेट था, मैं अपना पेरिंटिंग हेल्प टाइप का मैं कुछ डालती थी, वीडियो बनाती थी, एक्चुली मेरा बेवी प्रीमेचोर है, तो मैं प्रीमेचोर के तरफ से मैं मतलब उस रिलेटेटी मैं वीडियो बनाती थी, कि मुझे लगता था किसी को हेल्प मिल जाए, मेरा एक पहले मैं हिंदी चैनल स्टार्ट की थी, अनु एन इंडियन व्लॉगर, उसमें मेरा बहु ठील होता था मेरे को लेकिन उसके बाद मैं सोची कि साय हिए बैंगॉली सही बोलती हो बिंगोली में स्टार्ट करके देखिए हूं लेकिन बेंगउली वाला भी उस हिसाब से गया नहीं हिं़ित रड़ीवाला लेकिन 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 dall Heel to यह भी तो यही मैं खुद मैं फ मैं भी शायद ग्रो कर जाती, लेकिन कई बाड़ी ये भी सोचती हूँ कि शायद टाइम बहुत जादा दे देती, तो बेबी को समालना ही बहुत उखा था, वो भी काफी छोटा था, मतलब आज से एक साल पहले काई बात बोल रही हूँ, हम लोग मतलब एक साल से बहुत मेहनत किये हैं, तो मेरा भी वैसा ही टाइम था, लेकिन मैं ग्रो नहीं कर पाई, इसलिए मैं आज यही चीज पर बात करूंगी, अगर आप कोई चीज के उपर फोकस करोगे, कोई चीज को सोचोगे कि मुझे यह चीज करना है, मैहनत करना है, तो जरूर वो हो जाता है, प कोई इशू आ गया, ऐसा बहुत कोई सोचने लग जाते हैं, मैंने वैसे ही सोचा था, इसलिए मैं अपना थिंगिंग बता रही हूं, तो लेकिन यह वाला नहीं करना चाहिए, रेगुलर अगर करते रहोगे, एक टाइम पर वो ग्रो हो ही जाता है, दीपको मैं देखती आज सची में बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुश होती हूं कि उनको बहुत कोई फोन करके बोलते है, गुरु जी प्रणाम गुरु जी ये गुरु जी वो या सर ऐसे या सर वैसे, मुझे बहुत खुशी होती है कि उनको इतना रैस्पेक्ट मिलता है, इतना वो बौहोट जादा अच्च है कि आप लोग से करूंकि आप लोग से ए्युक्ति हैं , ऐदे Napूसे में में हुआ है , यहीजा लेकिन टाइम आप लोगो को जादा देते हैं , तो आप लोग से से बता पाओगे कि वह कैसे है लेकिन मेरे लिए बहुत अच्छा है और अज़ा परसन बहुत ही अच्छा है वह आ गए है मार्केट से आप सोचेंगे कि क्या बोल रहे हैं कुछ नहीं बस वीडियो बना रही थी अपने अब इसकाटिक यह लिए और अच्छा टमाटा मिला अच्छा बस गुगु को देखेंगे रोकिया गुगु को दिखाते हैं गुगु बहुत गंफिलाया देखें बेड पर पूरा बैड एंड नीचे देखें कितना गंफिलाया है अच्छी में वीडियो बना रही थी न मैं सोची कि अगर सांती से वीडियो बनाओंगी तो ही कुछ हो पाएगा सांती के लिए उसको कुछ देना जरूरी था उसको सारा कुछ दे दिये दिये देके बठा दिये फिर भी चुप नहीं बैठ रहा था लेकिन बहुत मुष्कि पत्तुक डायब पाता है जोब तो बहुत जादा गन्द पाता है और लुट विवाचे अज मैडम फाइबो यह दोस्तों को तो अब ही देखावल किया किया करो अपने आप शुरू किया है तो अभी देखोंगा क्या चैट बोला है वहीं खरेंगे उसको शेर बगएर किया व व्लॉक को हमारे राइट और युवान को दिखाता हूँ यह युवान के हाल देख लो भाई यह देख लो पूरा बेड़ पर क्या किया हुआ इसने यह देख लो देख पारे वह आप बुरा हाल किया हुआ है युवान किया हो रहा बेटा युवु युवु नमस्ते कर दो नमस्ते कर दो वेटा आपका डाइपर दिख रहा है अठानल बेड़िख 소개 कर दो नमस्ते दो डो कि नमस्ते कर दो बेटा कि दो न यह अभी नहीं सुनने वाला यह डम together CP अपने खीलोंों के साथ क्योंकि बड़े दिनों के बाद इसकी ममी निकाल के दिए इसको सारे किलो ने युवान ये लो चिजी लो ये लो मस्ते मस्ते कर रहा है अब इस चीज तो इसके हाथ में मारकर पेंडे पैंसल वगयरा तो पूरा प्रेंट वगयरा कि यह ती कि तैसी फेरा हुआ है यह जो आज यह कैमरे की क्वाल्टी पिक्चर की क्वाल्टी कैसे बताई हो क्यों आज हमने एक गिंबल पर चेस किया वाई हमारा एक वो कि अगरेंगे लाइव आते हैं जो उसके लिए कैमरे क्या हुआ है फड़ी रखाते इन प्राइब प्रचेस किया हुआ है और और आज आती यह ले लिया आए जो काफी जाधा हेल्फुल रहेगा आपके लिए लिए आ यह दो बढ़िया ना अब यह करेंगे तो फेस्क्म क सर्जी के तो भाई देख लो क्या कर रहा है बेटा मेरा युवान क्या हो रहा है बेटा क्या हो रहा है युवान अच्छा छोड़ दो आपके घर में भी अगर दिवार पे मारकर से बच्चे लिख देते हैं तो ये ट्रिक बहुत बाई वीडियो के बीच में एक छोटा सा टिप्स आप लोगों के लिए अगर आपके भी दिवार में कुछ इस तरह के निसान पढ़ गये हैं यानि कि आपका बच्चा घर में छोटा है जो मारकर पेन या स्केच पेन से दिवार पे इस तरह से कोई निसान कर दिया तो मेरे बहुत सिंपल है आप कोलगेट या तूथ पेश्ट दिवार पे लगा दीजिए और इसको हलका गीले कपड़े से क्लीन करने की कोशिच किजिए पूरा का पूरा ये उतर जाएगा अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मैंने तूथ पेश्ट लगा दिया है और इसको हलका समयस में रब करूँगा कपड़े से तो अभी मैं इसको क्लीन करने लग गया हूँ ये पूरा का पूरा आप देख पा रहे हो एक बूंद भी निसाने आप नहीं रहके जाने वाला है पूरा क्लियर हो जाएगा ये जहां पर हमने अभी साफ किया ये देखे चैसा है भाई मेरे इस पेश्ट का अजूबा बताईए इस तरह के और भी घरत में काम आने वाली चीजे बताईगी हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके रखिए जैनल को पूरा मतलव जैसा पहले था वैसे ही हो गया ये सूख कर बिल्कुल ऐसे ही हो जाएगा और ये टोटल काम का जो क्रेडिट जाता है वो मुझे नहीं बलकि मैडम जी को जाता है जो यहां पे आठा गुनने में लगी हुई है आप देख पा रहे हैं यहां पे आठा गुनने में लगी हुई है पूरा क्रेडिट इनको जाता है वाई बैड बुल्कुल बिखरा हुआ है क्योंकि महराज जी का दे है ये आप द बिल्कुल भी नहीं, वह भी टीवी में, फोन में वीजी है, अभी उसको फोन देखना है और कुछ नहीं करना है, चले, कोई बात नहीं यार, मिलते हैं फिर एक नए व्लोग में, अपने गर में भी इस तरह से दिवाली की सफाही करिए, चले,